हम अभी भी पुराना तरीका ही इस्तेमाल करते हैं अफीम बनाने का पहले किसान अफीम के पोदे से बीच की जिलियों को काट कर अलग करता है फिर जिलियों को बीच में से चीर कर उसका रस निकालता है फिर रसके अच्छे से जमने के लिए अंधेरा होने का इंतजार करता है रसके जमते ही उसे कुरेद कर निकालता है और फिर ये कच्चा अफीम हम तक पहुचाया जाता है हम उस कच्चे माल से कंकड, पत्थर, गंदगी को अलग करके प्रोसेस करते हैं क्वालिटी चेक करते हैं और फिर प्रोसेसिंग के लिए लैब में भीज देते हैं